नमस्कार दोस्तों मैं विक्रम सिंग और इस वक्त मैं अपने सुसाइटे में मौजूद हूँ आज हमारे हाँ एक नए गेस्ट का आगमन हुआ है और मैं चाहूंगा कि हमारे नए गेस्ट से आपकी मुलाकात हो जाए यह टीम लोहानिपूर है और हम करीब अपने गाउं से दूर है करीब 1000 किलोमेटर दूर थाकुराइन प्यारी मिलिये हमारी देवरानी बोले कि भुजाई बोले यह गौरब हमारे गाउं के गौरब है और यह चोटे से नन्य से प्यारे बच्चे से हाई बोलो हाई करो तो हम लोग मिलके अभी जा रहे हैं यहां पर पास में एक म तो अभी हम लोग गुलगप्पे जो चाट वाले हैं चाट सेंटर में आये हैं और लोहानिपूर की गाउं की बहुआ चाट और गुलगप्पे के स्वाद लेंगी साथ ही हूं में लोग मार्केट बें बहुत जयादा इंजय कर रहे हैं और जो लोहानिपूर की जो दोव बहुएं हैं उन्होंने गुपचूप का स्वाद कैसा रहा हорд। लड़के का क्या हाल है यह बीना काया हुए ठेंगा दिखा रहे हैं ऐसे जा हुए दे बीना काया ना काया है इसे चल बीना काया शुए बीनगा कि आगे भी देखना है कि आगे देखना है कि क्या क्या खुज रहा है अब इसका डिमांड है अलग डवल डेकर बस है कैंटर वे इककर करके डिमांड करता है हर चीज का डवार डवार डवब डवाइब कर देखो अफर देखो हाई कर लो टेखो डरो देखो अगा जागे अगार कि अगे इचा पीड़ेटा पाइब दूस्ट पीड़ेंगे लिए में पीड़ेंगे इसे लिए ज़्यार्ट पीड़ेंगे देविंगे दूस्टूस्टू इसे यह लग रहा है बोलो कैसा लग रहा है क्या है बताईए बोली है अहां देख के टिंडर ज्वाय है जिसको खाने के बाद ज्वाय आएगा तो ज्वाय खत्म हो जाएगा यह कीचर है शिक हाला मुटे सब्सकारण था हम, बुद्रो थियुखेर, प्रियुखेर, विर थोद्रल के बंचराण चिता का बंचरा के साइध, रचा क्या आरे जुखेर्चिकर कीचरा। मढ के हम्constboro एक spoil जाएगे जिदाएगा'S थाहाथ। प्रोजा पीला रोगार दो प्रॉट जो आप लोगे दो दो आपट्व जो आपट्ट जो आज आप जो आज आज़ा जो आज़ाओ मार्केट घुमने के बाद हम आ गए हैं अपनी सोसाइटी में एक सुपर मार्केट है और हम चाहते हैं कि हमारे जो बेटे और पुतो हैं उनको मार्केट दिखा दिया जाए तो अभी आप लोग को मार्केट दिखाए जा रहा है और आप लोग तयार हो जाए यह मार्केट देखने के लिए पहले ही तो समान खरीद लिया है तो यह मार्केट वाला बोले है कि यहां पर बस देखने आया हो क्या तो हम लोग मार्केट से घुम चुके हैं मेरे हाथ में बस कोल डूड के हम लोहनिपूर के लोग हैं साथ में मिलकर लिट्टी चोखھा खाणे वाले हैं और साथ में स्पेuetाल चीकन खाणे वाले हैं देखते हैं कि लोहनिपूरत की बेटी है ज़ रौ रही है क्यों लोहानिपुर की बेटी citizen what do you like a ज़ीलोहानिपुर की बेटी क्या रही है amd खोल दिया जाए लेकिन यहां पर गंदा कर देगी तो आज जो हम लोग घर जाने वाले हैं क्या-क्या बिवस्था है डिम्पल जी आप बताई है आप हमारी मेहमान भी है किया खाना पसंद है हां और किया बना है और क्या रिकटी चलते चलते हरा हम अरह च्छी employment पेले वह अभी चीकेन बनाएंगे लिटी बनाएंगे और यह रायता मास्क घटा लेती तो और अच्छा रहता अभी बीना मास्क के चलना सः नहीं हम लोग है ना वैसे भी कुरेंटाइन से फेंबली कुरेंटाइन नहीं दो और बाबु यह लोग तो चैस नहीं पता रहें आप क्या पसंद करेंगे क्या अच्छा लगता है अच्छा तो ऐसे सब कुछ लगता है लेकिन ओन डिमांड आज बनाया जा रहा है एकदम समझे देशी मुर्गा है और टंगरी के साथ और चना का सब्तू होता है आप जानते ही होंगे नहीं जानते हैं तो गूगल कर लीजेगा उस में उसका लिट्टी बन रहा है एकदम देशी तरीके से दम सर्शो तेल ठोके और लहसुन ठोके और मज़ा आएगा खाने में बहुत ठोंग रहे हैं यह बात और विवाद होता ही रहेगा और यह बावा से काफी प्रभावित है मतलब योगी आदितिनाथ से जैसे की लिट्टी चोखा के नहीं मानते हैं तो अब लोग घर जा रहे हैं और गहर जाने के बाद हम लिट्टी चोखा चीकेन सलाद का और साथ में कोल ट्रिंग्क का आननद ःफाएंगी ढ़ाव हम घर की तरफ चा रहें हैं और हम लिट्ट का सारा लेंगे हमारे ठीक पीछे जो हैं गौरब हैं डिम्पल हैं पुस्पा हैं छटकी ठकुराइन है और वंज है अब हम अपनी सोसाइटी में एंट्री ले चुके हैं और कि लिफ्ट के सहारे हम घर की और जाएंगे अभी दसमें दसमें फ्लोर पर लिफ्ट है मैंने इसे क्राउंड फ्लोर प्रोल गुलाया है गाल रहा हूं देखते हैं कितनी देर में लिफ्ट आएगी सबी लोग एक्साइटेड है सांदार लिट्टी चोखा और चिकन खाने के लिए ये फैमिली वाला लिट्टी चोखा है क्योंकि जो बिहारी होते हैं खास करके वैसे भी लोग मुझे लिट्टी मैंन ही कहते हैं आज मैं दुनिया को दिखाऊंगा कि बेतरी लिट्टी कैसे बनाता हूं अपनी हाथों से अब हमारी एंट्री है लिफ्ट में हो चुकी है और गौरब जो है जिनका उपनाम बन चुका है गौरब ठोक के सभी लोग मुश्कुरा रहे हैं बच्चा पार्टी अपने दुन में तो दोस्तों अब अपने घर की तरफ कदम रख चुका हूं और हमारे पीछे पीछे गौरब एंड वंस आ रहे हैं और उसके बाद उनके पीछे प्यारी डिंपल और पुष्पा आ रहे हैं तो हम अपन सब्सक्राइब यहां परोश में रहते हैं बाबु आज यह क्या बन रहा है किचन में क्या अच्छा और यह क्या अपने कुछ पगा अच्छा लेज को आप फ्राइब कर रहे हैं कीजिए कीजिए अर्य प्यारी खा रही है जरा बता देजिए अपने दोस्तों को मेरे चैनल को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कर दिजिए मेरा नाम वंस है मेरे पापा का नाम गौरब है और मैं अपनी मम्मी के साथ यहां आया हुआ हूँ मैं अपने किचन में लेज बना रहा हूँ और ये इसको देखिए ये खा रही है ये खा रही है लेकिन कोई बात भी ये छोटी बेहन है जोटी बेहन है दोनों देखो प्यारी आज हम लोग का अराम करने का दीन है क्योंकि हमारे ससूर जी और हमारे पती दियो कीचन में लगे वे चलिए हम आपको दिखा थे आखिर वह लोग कीचन में कर क्या रहे हैं अरे हम लोग आज आप लोग के लिए बना रहे हैं लिटी चोखा चिकन यह देखिए चिकन हमने बनाया है बहुत बहुत बिहारी स्टाइल में इसमें जानते हैं सारा मसाला जो है ना पुरा सिल्वाट वोला है पिसा हुआ और यह इसमें जो मुर्गा है वो उक्रेयन का है इसमें बहुत सारे इंग्रीडियेंट्स है अच्छा हरी मिर्च है सब ठोके है लैसुन है और धनिया पत्ती भी है लेकिन थोड़ा हलका है इसलिए दिख नहीं रहा है अच्छा है अच्छा है जो सेखन हभी भी आटा हैं हभी भी हभी एकदम तो आप लोग से बुजारिश करूंगा कि हम लोग को आदा गंड़ा के समय दीजिए लिटी चोखा चिकन हाजी रहा हो कर अब अराम किजिए आप लोग चलिए आज हम लोग फुली आराम ही करते है और पती देव और अपने ससुर्जे के हाथ की चिकेन और लीटी खाते हैं दोस्तों आज बड़ी मुश्किल से और बड़ी मेहनत से मैंने आप लोग के लिए मतलब आप लोग के लिए नहीं अपने परिजनों के लिए ये लिटियां बनाई है कि यहां पर सिग्री नहीं है कोईले की मतलब कि कमी खल रही है लेकिन हम तावा पही बना रहे हैं साथ में चाय की बिवास्था भी हमने कर दी है यह इदर सलात प्रता हुआ है और यह दंदार यह दंदार जो है यह है अपना राइता और जो लौहानिपूर के जो सक्स हैं जो सक्त लॉंडे हैं गढ़त बदाएं कितना मेहनत किया है इस पर बहुत टाइम लग लग रहा है अगर कोईला होता या जो कहते हैं लकडी का कट कोईला बोलते हैं इस पर कोईला जैकली अप लोग आप लोग ने अराम किया अच्छा लगा आज हम लोग जो दो लोहनेपूर के मतलब पत्नी भक्त जो है तो पत्नी भक्त लोग मिलने के काम करें तो यहीं नहीं पत्नी भक्ते नहीं प्ल जी अच्छा लगा तो सुखोशित रूप से आज हम लोगों ने यह तैय किया है कि आज महिलाओं क्यों सम्मान किया जाए उनको आराम करने क्योंकि ये बैचारी कभी छूटिया नहीं लेती हैं साल भर में आज हम और गौरब ने प्रण लिया है कि आज इनको छूटी दी जाए